अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको बिना हिले डुले एक पैर पर खड़े रहना है तो आप जादा से जादा थोड़ी देर ही खड़े रह पाएंगे लेकिन जवलपुर संसकार धानी में इस्तित कुदरत का यह करिश्मा पिछले कई सो सालों से एक ही पॉइंट पर निरंतर ख किया हैंगिंग रॉक के नाम से प्रसिद है जहां यह पत्तर आप जो देख पा रहे हैं यह पिछले कई सो वर्षों से यहां पर इस्तिर है अगर इसके पीछे चुपे साइंस के बारे में हम बात करें तो हो सकता है यह पत्तर हवा और पानी की कारण उस आकार में आ गया है जिसके कारण इस एक पॉ Review पे इसे दोनों तरफ बराबर वज़न मिल रहा है जिसके कारण यह एक ही पॉईंट पे इतने वर्षों से इस्थिर है लेकिन सवाल तो यह आता है कि भीछर वर्षा और भूकम्पों के बाद भी यह पत्थर यहां से टस से मस नहीं हो रहा है इस इसकी उमर का अंदाजा लगाएं तो बताया जाता है कि यह पत्थर यहाँ पर गोणवाना काल से स्तित है और तब से लेकर आज तक इतने वर्ष बीच जाने के बाद भी यह वहां से टस से मस नहीं हुआ है। अच्छा दूर प्रदेशों से भी यहां पर आकर परेटन इस जगह पर पहुंचकर इस पत्थर के पीछे छोपे हुए विज्ञान का पता लगाने की कोशिस करते हैं। यह मेरे खाल से इंडिया में दोचारी की है। वहां पे मौझूद लोगों से जब बात करी तो उन्होंने तो इस पत्थर को चमतकार का नाम दे दिया। उसके बावजुद भी यह एक चमतकार मानी है निसरग का की वो टिका हुआ है और उसे देखने के लिए सारे लोग दूर दूर से आते हैं जिन जिन लोगों को भी मालूम हुआ। हम आगे हैं जबलपुर संसकार धानी के प्रसिद इस्तल पर एक फेमस प्लेस पे जो गौरवाना समराज जिसे यहां पर है आप मेरे पीछे जो देख पा रहे हैं यह पत्थर जो की पूरे संसकार धानी में पूरे विष्ट में हेंगिंग रॉक या बैलेंसिंग रॉक के नाम से प्रसिद है यहां बताया जाता है कि गौरवाना काल से यह पत्थर यहां पर है और इसी तरह से यहां पर टिका हुआ है मतलब करीब कई वर्षों से संसकार धानी में पूरे प्रदेश में कई भूकम पाए भारी वर्षा हुई कई ऐसे हाथ से हुए लेकिन तब से यह पत्थर टस से मस नहीं हुआ है यह कुदूरत का करिश्मा है इसे देखने के लिए यहां पर हजारों की संख्या में लोग पहुंचते हैं लोकल एटिंग के साथ भरतिवारी जवलपूर